सत्य साई मीडिया सेंटर के सभी दर्शकों को संजय टंडन का साई राम। भगवान ने हर पल मेरे हाथ को थामे रखा है और बचपन में भी कई बार अपनी भूलों का एहसास होता है, तो कहीं भूल हुई है तो पनिशमेंट नहीं मिली, भगवान ने बचा लिया। कहीं गलती हो, हो रही है तो होने से पहले बचा लिया। कहीं पे कुछ ऐसा होने जा रहा है तो तब भी ऐसा लगा कि भगवान ने हाथ थाम लिया। वो इनविजिबल फोर्स क्या थी जिसको हम बचपन से, जैसे कोई आपको माँ बाप एक भगवान से इंट्रोड्यूस कर देते हैं, तो वो मेरे को हनुमान जी के मंदिर जाना शुरू हुआ था तो अपने मदर के साथ, तो वहाँ से एक, एक हनुमान जी को अपना इष्ट मान के वहाँ से अपना बचपन से शुरुआत करी। पापा ने एक हनुमान जी की प्रार्थना लिख के दे दी। मैं पिछले पचपन बरस से मैं वही प्रार्थना मैं दोहरा रहा हूँ। और अमृतसर में मेरा जन्म हुआ, वहाँ पे शायद स्वामी 1973 में अमृतसर आए थे। हमें पता लगा कि वहाँ पर सत्य sai baba आ रहे हैं, तो तब पहली बार उनका नाम सुना था। तो सब आके बोलते हैं, मेरे जो कज़न ब्रदर्स जो बड़े थे तो उन्होंने आकर वो बताया कि वो घुंघराले बालों वाले वो बाबा आए थे, वो बड़े जो है ना वो उन्होंने वो मैजिक भी वो कर सकते हैं, वो ऐसे हाथ से उनके विभूति भी निकलती है। हमने दर्शन नहीं किए, हमने सिर्फ सुना था उस समय। और मेरे को सिर्फ अपने बचपन की वो बस इतनी ही बात वो याद है। और उसके बाद हम लोग सेवेंटी सेवन में हम लोग चंडीगढ़ आ गए थे। और यहाँ आके एक, एक महात्मा जी ने मेरे को हर मंगलवार मंदिर जाने का राह दिखाया, तो मंदिर जाना हमारा हर ट्यूसडे को मंदिर जाना शुरू हो गया। और वहाँ से चलते चलते हम हमारी स्टडीज़ कंप्लीट हुई। अपने कॉलेज में मैं पढ़ते हुए मेरे को प्रिया भी, जो मेरी धर्मपत्नी है अभी, तो वो उस समय उसी कॉलेज में थी। तो कॉलेज में हम लोग इकट्ठे हुए तो थोड़ा इनसे जान पहचान हुई और फिर 87 में हमारी शादी हुई। उस समय तक बाबा के साथ कहीं मिलना या जानने का कहीं सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ। तो उसकी शादी के बाद जस्टिस पुंछी जो मेरे ससुर थे, तो उन्होंने ये कहा कि सब लोगों को एक बार पुट्टपर्ती जाना है मेरे साथ, क्योंकि मेरे वाइफ प्रिया और इनकी बड़ी बहन मधु दोनों की शादी दो दिन के डिफरेंस में ही हुई थी। तो उन्होंने कहा कि दोनों बेटियों और अपने दामादों को लेके सारे को मैं लेके जाना चाहता हूँ। तो हमने कहा कि चलो ये तो घूमने का अवसर मिल रहा है, हम लोग भी चले गए वहाँ पे। और जितना रास्ते में जाते हुए पता लगा कि वो बाबा ऐसे वो मैजिक करते हैं, उनके यहाँ से जो है रिंग भी निकल आती है, यहाँ से विभूति भी निकलती है। तो मन में एक बड़ा डाउट होता था और अपने आप को जो है ना इंटेलिजेंट बहुत समझते थे। तो तो ऐसा लगता था कि अच्छा जब इस बारी मौका मिलेगा ना तो मैं, मैं I will try to decipher कि वो करते कैसे हैं। तो जो पहली बार जब हम वहाँ गए तो हमें जब interview मिली तो वो होता था कि जो बाबा की जो चेयर है, तो मैंने कोशिश करी कि मैं चेयर के पास जाके बैठ जाऊं ताकि वो यहाँ से क्या चीज़ निकलती है मैं देख पाऊँगा। तो यहाँ तक वो कई बार वो बच्चों के मैजिक वाली वो कैसे पेंसिल गायब करते हैं, हम लोग वो भी ट्राई करते थे कि यार कुछ ऐसा करते होंगे बाबा। अच्छा, उस समय तक कोई बाबा के साथ वो भाव, वो भगवान का रूप है, ये सारी चीज़ें उस समय मन में नहीं थी। और प्रिया ने कभी मेरे को फोर्स नहीं किया कि कि तुम बाबा के बारे में ये जानो या ये पढ़ो या उनसे मिलो या आगे बढ़ो। इसने मेरे को कभी कुछ नहीं कहा। पॉसिबली शायद बाबा की डायरेक्शन थी इसको, क्योंकि हम लोगों को जब कोई पुश करता है तो हम रादर रिवर्स हो जाते हैं। सो तो वो शायद एक नॉर्मल प्रोसेस था। हम लोग वहाँ पे, मैं और जो मेरी साली मधु, उनका हस्बैंड पवन और मेरे दो ब्रदर इन लॉज अमित और आशु, हम चार ग्रोन अप बॉयज़ हम लोगों का मन यही होता था कि उधर आइसक्रीम बड़ी अच्छी मिलती है, तो बस जैसे ही वो वो दर्शन का समय ख़त्म होता था तो हम भाग के सबसे पहले आइसक्रीम का डब्बा खरीदना और आइसक्रीम खाना। हमें लगता था कि Puttaparthi visit was like enjoying ice cream, और जॉय आइसक्रीम का शायद उनका वो नाम था उस समय। और उस ट्रिप में शायद हमें कोई ऐसा महसूस नहीं हुआ कि बाबा के हमें interview भी मिला, बाबा के पास भी बैठने का मौका भी मिला, लेकिन वो सारी चीज़ के साथ कहीं कोई मन के ऊपर कोई ऐसा कोई असर नहीं आया कि हम लोग बिल्कुल एकदम से डिवोटीज़ बन गए। लेकिन ये था कि माइंड के अंदर एक एक पिक्चर आनी शुरू हो गई। फिर वो धीरे धीरे स्वामी ने कैसे हमको खींच लिया, ये तो स्वामी ही बता सकते हैं। बस हम तो खिंच गए, अब बिन बिन मोल ही बिक गए। अब हमें समझ नहीं आया कि हुआ क्या। और रादर जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो मैं अब कई बार अपने वाइफ को बोलता हूँ कि यार तूने मुझे उस समय मुझे मजबूर क्यों नहीं किया हैं? God was right in front of us और हम लोग हम लोग रिकग्नाइज नहीं कर पा रहे थे। तो कोई तो कान पकड़ता कि यार पता है तुम्हें ये कौन है। हम लोगों को इतना मालूम, जब तक मालूम हुआ तब तक समय निकल गया। तो आज पीछे मुड़ के देखते हैं तो वो लगता है कि शायद हमसे वो भूल हो गई, हमें उधर और जाते, हम उनसे और मिलते, हम हमारी कुछ और यादें होती। अभी भी असंख्य यादें हैं, बट स्टिल लगता है कि जैसे ये दिल मांगे मोर। 88 से लेके 99 ये शायद भगवान ने वो समय दिया मुझे ये रियलाइज़ करने को कि मैं उनके साथ कैसे जुड़ पाऊँ। कभी छोटे छोटे इंसिडेंट्स, कभी ए, कभी ऐसे उनके पास जाना, लेकिन हर बार जो जाना होता था तो वो पुंछी साहब के साथ ही वो जुड़े हुए इंसिडेंट्स रहे हैं। तो कुछ ना कुछ वहाँ पे जाकर उनसे सीखने को मिलना, धीरे धीरे वो लगाव कैसे हो गया वो पता ही नहीं लगा। एक होता है लव एट फर्स्ट साइट, तो this much I can say कि it wasn't love at first first sight. वो जैसे हम हम पानी थे तो आपने उसके अंदर वो दूध मिलाना शुरू कर दिया तो वो धीरे धीरे वो सारा पानी कैसे दूध बन गया ये वही जानते हैं। धीरे धीरे वो दूध की मात्रा वो अंदर बढ़ती चली गई। ये मेरे को भी नहीं समझ आया कि मेरे अंदर ये बदलाव ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये मैं उसका कोई जवाब नहीं दे सकता। आई थिंक सुनने वाले कई लोग अपने साथ इसको रिलेट कर सकेंगे कि जब मन बदलता है तो कोई है जो मन की तरंगों को पकड़ के उसको लाइन पे लाता है। आप अगर ये सोचें कि मैंने किया है तो शायद मैं अपने आप को हाईलाइट करने के लिए ऐसी चीज़ मैं बोल दूं या हम में से कभी कोई बोल दे, लेकिन एक भी चीज़ हमारी लाइफ की उसकी रज़ा के बिना होती नहीं है। और स्वामी ने कब उस गिरफ्त में ले लिया मुझे वाकई अंदाज़ा ही नहीं हुआ। और एक ऐसा इंसिडेंट हुआ कि जो मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मेरे को स्टेट बैंक ऑफ पटियाला पे मेरे को एक डायरेक्टर के रूप में मेरे को नॉमिनेट किया 99 में। और मेरे फादर उस समय पटियाला के पास ही जगह है तो वहाँ से एमएलए थे और मिनिस्टर थे यहाँ पे। तो मैं फाइनेंस मिनिस्टर के पास गया और उनको जाकर बोला कि आपने मेरे को स्टेट बैंक ऑफ पटियाला के बोर्ड पे डायरेक्टर लगा दिया है, तो उसका सारा सराउंडिंग एरिया वो सब पापा के वर्कर्स लोग हैं और सब लोग जानते हैं, तो सारा टाइम मैं ट्रांसफ़र, पोस्टिंग और कोई लोन सैंक्शन, मैं यही काम के पीछे पड़ा रहूँगा and I don't want to do that work. तो मेरे को आप कहीं किसी दूसरे बैंक में लगा दो। तो शायद ये भी स्वामी की जो है एक रचना थी ऐसी। स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद में उन्होंने एक डायरेक्टर को लगाया था जो हैदराबाद से था, शायद उसी की भी वही प्रॉब्लम थी। तो फाइनेंस मिनिस्टर ने ऐसे हमको दोनों को स्विच ओवर कर दिया कि वो हैदराबाद वाले को पटियाला दे दिया और चंडीगढ़ वाले को हैदराबाद दे दिया। बाद में मेरे को प्रिया ने कहा कि मैंने भी रिक्वेस्ट करी थी, तो बाबा ने हमको हैदराबाद के उस बैंक का डायरेक्टर बना दिया। अब मेरा हैदराबाद आना जाना काफ़ी शुरू हुआ। जब मैं वहाँ पे जो जाता था, जब पहले जाता था तो मैं कई बार देखता था कि वहाँ बच्चे जो पढ़ रहे हैं तो कई लोग कहते हैं हमने अपने बच्चे को वहाँ पढ़ने भेजा है। मैं मन में सोचता था कि बड़े प्रिमिटिव से लोग लगते हैं यहाँ पे, ये जो सारे सफ़ेद कपड़े डाल के ये हैं, कभी किसी से बात करने का मौका ही नहीं मिला था।
तो मैं तो नहीं कभी अपने बच्चों को यहाँ पर भेजूँगा। तो मेरे मन में ऐसा आता था, मैं बच्चों से इतना अटैच था कि कभी चंडीगढ़ के पास भी जो हमारे दूसरे रिलेटिव्स के बच्चे जो सनार में पढ़ने जाते थे, तो मैं वहाँ भी अपने बच्चों को जाने नहीं दिया कि नहीं मैं अपने पास ही रखूँगा। तो ये जो स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद की टेन्योर थी तो छः साल की, तो उस टेन्योर के दौरान मेरे को हैदराबाद हर महीने जाना पड़ता था और उसमें से कोशिश करते थे कि तीन महीने छः महीने में एक बार प्रिया ने कहना चलो मैं भी साथ चलती हूँ, लेकिन तब चलूँगी अगर आप मेरे को पुट्टपर्ती लेकर जाओगे। मैंने कहा चलो तुम चलो तो सही, ले जाते हैं। ऐसे करके हमारी वहाँ पे जाना शुरू हुआ। जो सेक्रेटरी ट्रस्ट के थे चिरंजी राव, तो मेरा उनके साथ उस समय मिलना शुरू हुआ। उन्होंने मुझे बताया कि स्टेट बैंक ऑफ हैदराबाद की यहाँ पे एक ब्रांच है, लेकिन आप उसकी ब्रांच अगर बाबा के परिसर में अगर आप ले आओ, तो मेरे को लगा कि बड़ी अच्छी एक प्रपोजल है। मैंने बोर्ड के सामने रखी। I manage to convince the bank people और उन्होंने जो बाबा के जो ट्रस्ट की प्रॉपर्टी थी तो वहाँ पे ब्रांच खोलने के लिए वो मान गए। इस प्रोसेस के दौरान मेरी तीन चार विजिट्स हुई और हर बार बाबा ने मेरे को interview भी दी। तो हमने वो सारा प्रोसेस पूरा किया। तो जिस दिन ब्रांच का उद्घाटन होना था, हम लोग एक दिन पहले गए। हम सब फैमिली के सब सदस्य भी गए, क्योंकि सबको लग रहा था कि इस विज़िट में तो स्वामी पर्सनली ज़रूर मिलेंगे, तो इसलिए सब लोग भी साथ गए। तो बाबा ने सारे बैंक के बोर्ड को interview दी। तो उस समय बाबा को कहा कि वो बाबा ये ब्रांच का जो है उद्घाटन, तो ही टोल्ड मी कि मैं वहीं पे होऊंगा, लेकिन जो उसका जो है रिबन है वो तुम काटोगे। अब मुझे मुझे लगा कि अब बाबा ने मेरी ड्यूटी लगा दी है, तो हम लोग हम लोग ने जाकर वहाँ ब्रांच की शुरुआत करी। उसके बाद बाबा के ट्रस्ट के अकाउंट की हम लोग वेट करते रहे। हमने जाना चिरंजी राव जी को बोलना, जी वो आपने हमें अकाउंट नहीं दिया। तो वो ब्रांच वाले भी लोग परेशान हो रहे थे कि बाबा का भी अकाउंट नहीं मिला। मैंने भी जाकर दो बार बोला, दो तीन बार यहाँ से फ़ोन भी किया, अभी बाबा का अकाउंट ही नहीं मिल रहा था। तो शायद छः आठ महीने बीत गए ब्रांच खुलने के बाद, हम भी थोड़ा थोड़ा भूलने लग पड़े।
एक दिन मेरे फ़ोन के ऊपर कॉल आती है तो उस पर वहाँ पे लिखा हुआ sai baba कॉलिंग। मैं बड़ा हैरान हुआ, मेरे को ऐसे लगा ये कैसे हो गया, कुछ समझ नहीं आ रहा कि ये ये कैसे बाबा का फ़ोन कैसे आ रहा है। तो उस हैरानी में मैंने मैंने फ़ोन उठाया तो तो जो जो ब्रांच का जो हेड था, जो व्यक्ति जिसकी ट्रांसफ़र हुई थी, उसका नाम sai baba था। और वो वो व्यक्ति का फ़ोन नंबर मेरे पीए ने मेरे फ़ोन पे सेव कर दिया था। मेरी अभी तक उससे बात नहीं हुई थी। तो मेरे को लगा बाबा का वो फ़ोन आया तो ही वॉज सो एक्साइटेड। उसने कहा कि टंडन साहब, यस, वो sai baba बोल रहा हूँ, वो आ, मैं new branch manager in Puttaparthi, sir Swami का अकाउंट सर आज मिल गया है हमको, और sir my branch has become in my my zone it has become number one sir. जैसे वो साउथ के लोग बोलते हैं वो एक्साइटमेंट में कि मैं कहा ओ वेरी गुड साई राम, ये तो बाबा ने कोई स्पेशल डे था उस दिन, I said के चलो आज आपको तो गिफ्ट मिल गया। और मेरे को तो गिफ्ट वो sai baba कॉलिंग मेरे लिए तो मेरे लिए तो वही एक मेस्मराइजिंग मोमेंट था कि वो ऐसा भी ऐसा भी हुआ कि बाबा का फ़ोन आ रहा है। तो मेरे को लगता है कि शायद हर व्यक्ति के साथ ऐसा होता है कि आप कभी बात करते हो, कुछ चीज़ मांगते हो और उसके बाद आप भूल जाते हो, लेकिन भगवान आपको देता है, वो सही समय पे देता है। तो शायद इस इंसिडेंट ने इस चीज़ को चरितार्थ किया, मुझे ऐसा लगता है। बाबा ने कई बार कुछ ऐसे ढंग से कोई चीज़ दे दी और मेरे को ऐसा लगा कि शायद जो है ना बाबा ने कहीं ना कहीं मेरे को बांध दिया। ये रिंग मेरे को 98 में जब मैं वहाँ पर गया पुंछी साहब के साथ, तो उस समय बाबा ने ये रिंग क्रिएट करके दी मेरे को, और मेरे को बाबा ने इसी फिंगर में ये रिंग डाली। एंड बाबा ने बोला कि this is perfect for you. तो मुझे तब से मेरे मन को ये एहसास हुआ कि कि शायद कोई ऐसी कोई करेक्टिव वेव्स हैं इस रिंग में। और मैं कभी इस रिंग को बड़े अकेला होता हूँ तो बड़े ध्यान से देखता हूँ, तो मेरे को कभी इसमें स्वामी दिखते हैं और कभी मेरे को इसमें कोई स्टार भी दिखता है।
तो वो कभी मन बड़ा कमज़ोर होता है, कभी मन बड़ा स्ट्रांग होता है, तो वो इसको देख के ना वो जो कमी होती है अपने अंदर की, उस कमी को ये रिंग पूरी कर देती है। और मुझे लगता है कि वो लाइफ के चेंजिंग मोमेंट्स के अंदर ये, ये रिंग जो है, यहाँ से मेरी लाइफ बदलनी शुरू हुई। उस दिन रात को मैं सो नहीं पाया था और वो बाबा के वो शब्द मन के अंदर ऐसे रिकॉयल कर रहे थे कि जैसे कोई हथौड़े लग रहे होते हैं दिमाग के अंदर। फिर 2001 में एक interview ऐसी हुई कि वो interview की जब मैं बात करता हूँ तो मेरे, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं।